दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, अगर आपके पास नोटों की गड्डियाँ नहीं हैं, अगर आपके ऊपर आपराधिक कोई मामला दर्ज नहीं है, तो फिर आप भारत के लोकतंत्र के काबिल नहीं हैं। और यह हुनर सबके पास नहीं होता है, और शायद इसीलिए भारत के लोकतंत्र को जीने के लिए अगर आप चुनाव मैदान में उतरते हैं तो नोटों की गड्डियाँ आपके पास होनी चाहिए। और जब आप हलफनामा दायर करें तो उसमें आपके ऊपर कई ना कई केस जो आपराधिक मामले से जुड़े हों, हो सकता है वो मामले हत्या के हों, हो सकता है वो अटेम्प्ट टू मर्डर के हों, हो सकता है वो मामले किडनैपिंग के हों। ये सारे मामले अगर आपके ऊपर नहीं हैं और आपके पास खूब पैसा नहीं है तो आप वाकई इस लोकतंत्र के काबिल नहीं हैं। आज इस बात का जिक्र कई मायनों में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि शिवसेना के एक नेता अगर यह कहते हैं कि नेताओं पर और मंत्रियों पर तो आरोप लगते रहते हैं और अगर सबको हटाने लगे तब तो सरकार चल गई। बड़ा मुश्किल सवाल है, आरोप लगते रहते हैं और अगर सबको हटाने लगे तब तो सरकार चलाना मुश्किल हो जाएगा। दरअसल यह वक्तव्य महाराष्ट्र से निकला है और हमें लगता है कि आज महाराष्ट्र को ही टेस्ट केस बना लिया जाए। टेस्ट केस इसलिए बनाने की जरूरत है क्योंकि इस बात का जिक्र हो रहा है, मुंबई में दिन दहाड़े हत्या हो जाती है और पता नहीं चलता है हत्या किसने कर ली। यह भी जानकारी नहीं मिलती है कि करोड़ों रुपए की फिरौती वसूलने वाले कौन हैं। इसकी भी जानकारी नहीं मिल पाती है कि अब वाकई कोई ऐसा सिस्टम काम कर रहा है जिसमें सिर्फ बार डांसर रेस्तरां ही नहीं बल्कि अलग-अलग तरीके से कमोवेश हर धंधे से जुड़े लोगों से फिरौती ली जाती हो। और उसके पीछे मुंबई पुलिस, जो देश की सबसे आधुनिकतम पुलिस, उसके पीछे मुंबई का वो शाही ठाट-बाट जिसमें सबसे ज्यादा पूंजी चकाचौंध की लगी है। ऐसी परिस्थितियों में आज इस लोकतंत्र की परतों को हमें लगता है मुंबई से ही उघाड़ने की शुरुआत करते हैं, क्योंकि मुंबई में कैबिनेट मिनिस्टर्स की जो पूरी तादाद है, यानी उद्धव सरकार के मंत्रिमंडल के भीतर में 27 मंत्री ऐसे हैं जो दागदार हैं। विधायकों की फेरिस्त लीजिएगा तो 288 विधायकों की फेरिस्त में लंबी बड़ी तादाद है जिन पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। 40% तो ऐसे हैं जिन पर गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। लेकिन इसका दूसरा हिस्सा यह है, यहां पर हर विधायक करोड़पति है। करोड़पति अगर नहीं था तो करोड़पति हो गया, करोड़पति अगर था तो अरबपति हो गया। और ऐसी परिस्थितियों में हम इस बात को लेकर चिंताग्रस्त हो चले हैं कि मुंबई अपराध नगरी है या नहीं है। मुंबई में किसी की हत्या हो जाए तो यह एक आम बात है या कोई खास बात है। आइए, हमें लगता है कि जरा इस बात का जिक्र करना जरूरी है। बार-बार सिल्वर स्क्रीन पर एक सवाल उभरता है, मुंबई का किंग कौन?
फिल्म में तो नायक किंग हो जाता है, लेकिन राजनीतिक पार्टियों में किंग बदलते रहते हैं। जिसकी सत्ता होती है वही किंग होता है, और सत्ता का मतलब अपराध भी है, पूंजी भी है, और सब कुछ बड़े लोकतांत्रिक तरीके से चलता है। क्योंकि जब आप फेहरिस्त देखनी शुरू कीजिएगा, इलेक्शन कमीशन की साइट पर जाइए, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म की साइट पर जाइए, आपको नजर आना शुरू होगा 27 मंत्री ऐसे हैं जिन पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। उसमें से 18 मंत्री ऐसे हैं जिन पर गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। यह सिर्फ महाराष्ट्र का जिक्र हम आपसे कर रहे हैं, देश का जिक्र नहीं कर रहे हैं, देश की जानकारी देंगे। लेकिन 288 एमएलए में से 176 एमएलए ऐसे हैं जिन पर आपराधिक मामले दर्ज हैं, और यह इन्होंने खुद अपने हलफनामे में लिखा है। सवाल इतना ही नहीं, 176 में से 113 एमएलए ऐसे हैं जिन पर गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को आप उठा लीजिए, जिसके ज्यादा एमएलए होंगे उसके ज्यादा दागदार एमएलए होंगे, उन पर गंभीर आरोप ज्यादा होंगे। इस फेरिस्त को जब आप देखना शुरू करेंगे तो bjp के 105 एमएलए सत्ता बन जाती अगर शिवसेना साथ होती, नहीं बनी क्योंकि दूसरी तरफ तीन राजनीतिक दल एक साथ आकर खड़े हो गए। लेकिन इन तीनों राजनीतिक दलों के पास जितने विधायक हैं, उन विधायकों की संख्या से ज्यादा bjp के पास आपराधिक मामले दर्ज किए हुए एमएलए हैं। 105 एमएलए में से पैंसठ एमएलए ऐसे हैं जिन पर क्रिमिनल केस पेंडिंग है, यानी कोर्ट में है। उसमें से 40 के ऊपर गंभीर आरोप है, गंभीर आपराधिक आरोप है। ऐसा नहीं है शिवसेना दूध की धुली है। शिवसेना के छिहत्तर एमएलए में से 31 पर अगर आपराधिक मामले चल रहे हैं तो उसमें से 26 के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले हैं। एनसीपी चौवन एमएलए हैं, उसमें से 32 के खिलाफ आपराधिक मामले हैं। इन 32 में से 17 के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले हैं। जो congress है उसके पास 44 एमएलए हैं, उसमें से 26 के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं और उस 26 में से 15 के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। लेकिन हमने आपसे शुरू में क्या कहा, नोटों की गड्डियां होनी चाहिए, आपराधिक मामले दर्ज होने चाहिए। अगर आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं भी जुड़े हो, महाराष्ट्र के भीतर में 12 विधायकों में से 9 विधायकों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। इन 9 में से 6 के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। अब आप क्या करेंगे? क्योंकि पूंजी और अपराध, इन दोनों का कॉकटेल जो है आपको नेता बना देता है, मंत्री बना देता है, सत्ता में ले आता है। और यह बात सिर्फ मुंबई की नहीं है, इसको होते होते जब आप दिल्ली पहुंच जाइएगा और दिल्ली में bjp के भीतर जाकर देखिएगा, modi सरकार की कैबिनेट के भी भीतर जाकर देखिएगा, वहां भी आपको आपराधिक मामलों में गर्त लगाते हुए सांसद भी मिल जाएंगे। लेकिन आज टेस्ट केस महाराष्ट्र का है।
महाराष्ट्र में 48 सांसदों में से, यानी जो दिल्ली में बैठे हुए हैं और यहाँ की संसद में शामिल होते हैं और महाराष्ट्र में मामला बिगड़ा है तो दिल्ली आकर बैठक करते हैं, एनसीपी के नेता SharadPawar के घर पर ये बैठते हैं। लेकिन 48 सांसदों में से bjp के 23 सांसद हैं, उस 23 में से 13 सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं। मसला एमएलए का हो रहा था, देखिए सांसदों की भी क्या स्थिति है। इन 13 में से 6 सांसदों के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले हैं। अब उसके बाद जैसे ही शिवसेना का जिक्र कीजिएगा तो शिवसेना के भी 18 सांसद हैं। इन 18 में से 11 के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं, 11 में से 5 के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। लेकिन एनसीपी और congress इस मामले में दूध की धुली है कि इसके किसी भी सांसद के खिलाफ गंभीर मामले आपराधिक दर्ज नहीं है, यानी हत्या का मामला नहीं है, अटेम्प्ट टू मर्डर का नहीं है, किडनैपिंग का नहीं है, रेप का भी नहीं है। लेकिन इन गंभीर मामलों की फहरिस्त में 3 ऐसे एमएलएस भी आते हैं जिन पर गंभीर आरोप के साथ रेप का मामला भी आपको नजर में आएगा। लेकिन बहरहाल एनसीपी के 4 सांसदों में से 2 पर केस चल रहे हैं आपराधिक मामले के, लेकिन वो गंभीर नहीं है। congress के एक सांसद है, उस एक सांसद पर एक ही गंभीर मामला नहीं है दर्ज, बल्कि आपराधिक मामला दर्ज है। और जो एआईएमआईएम ओवैसी की पार्टी है, उसके एक सांसद हैं, उनके खिलाफ गंभीर आपराधिक मामला दर्ज है। यह एक फहरिस्त है अपराधियों की, ऐसे अपराधियों की जिसके बगैर आपको लोकतंत्र का मजा नहीं आएगा, क्योंकि 50% के पार की स्थिति, चाहे विधानसभा हो चाहे संसद हो, अगर वहां पर आपराधिक छवि के लोग ही बैठे हुए हैं तो फिर अपराध एक बड़ी छोटी सी चीज है। मुंबई के पुलिस कमिश्नर चाहे जो भी कहें, वहां का जो असिस्टेंट पुलिस इंस्पेक्टर है यानी दरोगा रैंक का जो SachinVaze है, वो चाहे जो कहे, गृहमंत्री चाहे जो कहे, मुख्यमंत्री चाहे जो कहे, एनसीपी के नेता SharadPawar चाहे जो कहें, फहरिस्त तो इस देश के भीतर में अपराध और पूंजी की चलती है। और पूंजी का मतलब क्या होता है, हमें लगता है यह भी समझने की इसलिए जरूरी है क्योंकि पूंजी सबके पास खूब आ जाती है और अगर आप 5 साल सत्ता में रह गए तो यकीन जानिए 100% का इजाफा आपकी पूंजी में हो ही जाएगा। कहां से कमाई होती है, कहां से पैसा आता है, कोई वसूली का आरोप नहीं लगता है, कहीं किसी की हत्या का आरोप नहीं लगता है विधायक बनकर, सांसद बनकर, लेकिन आपकी पूंजी बढ़ती चली जाती है। मसलन इस फहरिस्त को देखना इसलिए कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण हो चला है क्योंकि ये डॉक्यूमेंट्स बतलाते हैं 2014 में जिन्होंने चुनाव लड़ा और जीत गए और दोबारा 2019 में महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव जिन्होंने लड़ा, उनकी संख्या जो थी वह 100 से ज्यादा थी। इतनी बड़ी तादाद में 100 का मतलब है लगभग एक पचासी के पार थी। bjp के सत्तासी ऐसे एमएलएस थे जो दोबारा चुनाव लड़ रहे थे, congress के 23 थे, शिवसेना के सैंतालीस थे, एनसीपी के 22 थे, इंडिपेंडेंट भी 6 थे जो दोबारा लड़ रहे थे। 2014 में जीते थे और दोबारा लड़े जीत गए, लेकिन इनकी पूंजी कितनी थी? bjp की एवरेज पूंजी अगर 14 करोड़ थी तो बढ़कर हो गई 25 करोड़। congress की एवरेज पूंजी अगर 9 करोड़ थी तो बढ़कर एवरेज हो गई 14 करोड़। शिवसेना की अगर साढ़े सात करोड़ थी तो वो दुगनी हो गई लगभग 15 करोड़। एनसीपी की 9 करोड़ थी तो वो बढ़कर हो गई 17 करोड़। इंडिपेंडेंट की 5 करोड़ थी तो बढ़कर हो गई साढ़े सात करोड़। इससे भी मामला आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि एवरेज सबको मिलाकर निकाला गया है, लेकिन कितनी बड़ी तादाद में किसी की इनकम बढ़ती है, जो टॉप मोस्ट 4-5 लोग हैं हम उनके बारे में आपको जानकारी देते हैं। 2014 में भी जीते, 2019 में भी जीते, लेकिन 2014 में जब उन्होंने अपना हलफनामा भरा तो उसमें बताया एक करोड़। मंगल प्रभात लोढ़ा bjp के हैं, एमएलए हैं, 198 करोड़ था 2014 में। 2019 में जब हलफनामा बढ़ा तो इसमें इनकी संपत्ति बढ़ चुकी थी 441 करोड़। कुछ और काम भी करते हैं, बिल्डर का काम भी करते हैं, लेकिन दूसरे माध्यमों से भी पैसा आता है। लेकिन ये एक अजूबी स्थिति है कि बाकी दूसरे बिल्डरों के पैसे में क्या वाकई इतना इजाफा हुआ है या नहीं हुआ है? नहीं हुआ है, इनका इजाफा होता है। दूसरा नाम है प्रशांत ठाकुर, इनके पास थे अंठावन करोड़ रुपए, ये भी bjp के एमएलए हैं। 2019 में ये बढ़कर हो गए एक सौ तिरासी करोड़ रुपए, यानी लगभग 213 फीसदी का इजाफा हो गया। समीर मेघे, इनके पास थे 48 करोड़, जो बढ़कर हो गए 159 करोड़, यानी लगभग 232 परसेंट का इजाफा। कई माध्यमों से पैसे बाकी जगहों से भी आए होंगे, बाकी बिजनेस है, काम चलते हैं, सारी चीजें ठीक है, लेकिन इस देश की इकोनॉमी इस रूप में डेवलप नहीं हो पा रही थी। इस बात का जिक्र बार-बार होता है कि देश में जब गरीबों की संख्या बढ़ गई, मिडिल क्लास कमजोर होने लगा, रईस लगातार रईस कैसे होते चले जाते हैं, और अंबानी और अडानीज का जिक्र होता है कि इनके बिजनेस का नेटवर्थ क्यों बढ़ते चला जाता है। तो हमें लगता है कि उस दूर में क्यों जाइएगा, एमएलएज और एमपीज को ही देख लीजिए। चौथा नाम है प्रताप सरनाइक, इनके पास थे 25, ये शिवसेना के हैं, 25 करोड़ रुपए, जो कि बढ़कर हो गए 143 करोड़ रुपए, यानी चार सौ चौहत्तर फीसदी का इनमें इजाफा हो गया। सवाल यह है कि जो एवरेज ग्रोथ रेट देखिएगा पूरी विधानसभा का, वो लगभग तिहत्तर परसेंट का ग्रोथ रेट है। क्या वाकई चार पांच साल में तिहत्तर परसेंट का ग्रोथ रेट भारत के किसी भी नागरिक का एक सामान्य काम करते हुए या एक शानदार काम करते हुए होता है क्या? यह भी एक सवाल है।
अगला सवाल यह है कि संपत्ति जब बढ़ती चली गई तो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज को भी जब हमने बांटना शुरू किया तो सत्ता में शामिल bjp, शिवसेना और विपक्ष में शामिल एनसीपी और congress, 2014 से हम जिक्र कर रहे हैं, उसमें ध्यान दीजिए शिवसेना के एवरेज बढ़ोतरी जो होती है वह लगभग 97.72 परसेंट हो जाती है, bjp की 78.76 परसेंट इजाफा हो जाता है। यहीं से एक दूसरा सवाल निकलता है, क्या 2014 के चुनाव प्रचार में जितना खर्च किया गया उतना खर्च 2019 में भी किया गया? इवन इलेक्शन कमीशन का खर्चा भी बढ़ गया, लगभग उसमें भी 25 परसेंट से ज़्यादा का इजाफा हुआ। लेकिन आपको जानकर हैरत होगी कि 2014 के चुनाव जीतने के लिए विधायक के पद के लिए जो लड़ाई लड़ी जा रही थी इस लोकतंत्र को जीने के लिए, उसमें जितना खर्च 2014 में किया गया, 2019 में आते आते उसमें लगभग तीन गुने का इजाफा हो गया। Election watch, association for democratic reform और इलेक्शन कमीशन, इन तीन की रिपोर्ट को जब समावेश किया गया तो जानकारी मिली कि दरअसल महाराष्ट्र इलेक्शन को लगभग 1000 करोड़ से बढ़कर ये 3000 करोड़ को पार कर गया। ये खर्च सिर्फ कैंडिडेट्स के हैं, दूसरे के खर्च नहीं है। इसमें सबसे ज्यादा खर्च जाहिर है bjp का ही हुआ होगा, क्योंकि bjp के पास पूंजी, शिवसेना भी सत्ता में थी तो उसका भी खर्च हुआ है, एनसीपी के भी ताल्लुकात कॉरपोरेट और इंडस्ट्रियलिस्टों के साथ रहते हैं और मुंबई में तो खास तौर से बिल्डर को जिया जाता है और बिल्डर के जरिए वहां पर जमीन की कीमत बहुत है तो उस कीमत में भी शामिल चीजें कर ली जाती है। लेकिन जरा ध्यान दीजिए, मौजूदा वक्त में ये सारे सवाल इसलिए निकल पड़े हैं क्योंकि जैसे ही हम आपराधिक मामलों का जिक्र कर रहे हैं तो ऐसे में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए SharadPawar जी ने क्या कहा? उन्होंने कहा दरअसल जो आरोप पत्र में लगाए गए हैं उन पत्र के भीतर अगर झांकिएगा तो मीटिंग्स का जिक्र है, यानी गृहमंत्री कोई डायरेक्शन दे रहे हैं जो दरोगा रैंक का अधिकारी है कि आपको 100 करोड़ रुपए वसूलने हैं, तो वो जिस पीरियड में मीटिंग कर रहे थे उस पीरियड में तो गृह मंत्री जो थे वह तो नागपुर में थे। उन्होंने बताया कि 6 से 15 फरवरी तक नागपुर के मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में वो दाखिल थे और 16 से 27 फरवरी तक होम क्वारंटाइन में थे। लेकिन जब उस लेटर के भीतर में इस जानकारी ली गई DevendraFadnavis से, तो DevendraFadnavis ने कहा लेटर खुद पढ़िए, देखिए ये मीटिंग फरवरी के आखिर में हुई है। अब आप सोचिए कि सिनेमाई पर्दे पर मुंबई का किंग कौन में आपराधिक मामलों की सुनवाई करते हुए अक्सर इस बात का जिक्र होते रहा है कि दरअसल नायक तो वहां पर था ही नहीं, खलनायक फंस जाता है या खलनायक बचने के लिए बताता है हम तो हॉस्पिटल में थे या हम उस शहर में नहीं थे। कमोवेश ऐसे ही तर्क इस दौर में दिए जा रहे हैं। और जब इस बात का जिक्र होता है कि आरोप तो लगते रहते हैं और आरोपों के सिलसिले में अगर हटाना शुरू कर दें तो सरकार चलाना मुश्किल हो जाएगा, तो सोचिए ये कौन सी परिस्थिति है। और इन बातों का जिक्र हमें लगता है अब इसको एक बड़े पैमाने पर ले लीजिए। पैमाने की जरूरत इसलिए है क्योंकि जितनी बड़ी तादाद में भारत के भीतर में लोकतंत्र को जीने के लिए कमाई की जाती है, हमको लगता है कि आज उसके आंकड़े को भी समझने की जरूरत इसलिए है क्योंकि सबसे ज्यादा प्रचार में पैसा इस देश में चुनावी तौर पर 2014 से 2019 के बीच में किसी पॉलिटिकल पार्टी ने किया है तो वो केंद्र की सत्ता ने किया है। और उसके आंकड़े इसलिए डराने वाले हैं क्योंकि ये हजार करोड़ को भी पार अपने तौर पर कर जाते हैं। जितनी भी कमाई होती है इलेक्ट्रल बॉन्ड के जरिए, जितनी भी कमाई होती है कॉरपोरेट फंडिंग के जरिए, अगर आप 2016-17 से 2019-20 तक की परिस्थिति में देखिएगा तो लगभग 80% फंड बॉन्ड दोनों को एवरेज निकालिएगा तो वो bjp के पास चले जाते हैं। यहां से एक दूसरा सवाल शुरू होता है। यह सवाल इसलिए इंपॉर्टेंट है या महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत के भीतर में कोई किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से रहे, वो चाहता है सत्ता में रहे, और सत्ता में रहने का मतलब होता है जबरदस्त मलाई मिलना, जबरदस्त मुनाफा पाना, जबरदस्त तरीके से आपको प्रॉफिट होता चला जाए। और इसीलिए सत्ता बचाने के लिए आज की तारीख में आपको महाराष्ट्र की राजनीति में एनसीपी और शिवसेना में कोई अंतर नजर नहीं आएगा। एनसीपी शिवसेना को बचाएगी, शिवसेना एनसीपी को बचाएगी, congress साइलेंट हो जाएगी, लेकिन विपक्ष के तौर पर bjp की मौजूदगी कहेगी नहीं नहीं गलती हुई है और इनको बर्खास्त कर दिया जाए। और जैसे ही बर्खास्तगी का जिक्र होगा तो शिवसेना के नेता कहेंगे इस आग में आप भी जल जाएंगे, यानी धमकी भी आ जाएगी, चुनौती भी आ जाएगी। हम इन बातों का जिक्र आपसे इसलिए करना चाहते हैं, सिर्फ 2016 से 2019 तक, यानी इस पश्चिम बंगाल के चुनाव को थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, इसलिए छोड़ दीजिए क्योंकि पश्चिम बंगाल के चुनाव में सबसे ज्यादा एमएलए, एमपी, काउंसिलर, पंचायत से जुड़े हुए लोग, बड़ी तादाद में लोगों ने ट्रांसफर किया है जो bjp में शरीक हो गया है। इसीलिए दो सौ इक्यानवे लोगों की सूची जो bjp के जरिए जारी की गई उसमें 46 लोग ऐसे हैं जो सिर्फ पिछले 6 से 1 साल के भीतर में bjp में शामिल हुए और उन्हें टिकट मिल गई। लेकिन यह भी सवाल नहीं है, यह स्थिति आई क्यों? 2016 से 2019 के बीच में congress के 170 एमएलए देश भर में 170 एमएलए ने पाला बदल लिया, वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी में चले गए या उनको खरीद लिया गया। 170 विधायक देश भर में congress के और 7 सांसद यह भी दूसरी पार्टी में चले गए।
bjp के 18 एमएलए और 5 सांसदों ने पाला बदला है। बीएसपी के 17 एमएलए ने भरना है, एनसीपी के 14 एमएलए और दो सांसदों ने पाला बदला है, यानी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी में चले गए हैं। इसी तरह से हर पॉलिटिकल पार्टी, समाजवादी पार्टी देखिएगा, 12 एमएलए ने पार्टी छोड़ दी, दो सांसदों ने पार्टी छोड़ दी, आरजेडी के 10 एमएलए ने पार्टी छोड़ दी, एक सांसद ने पार्टी छोड़ दी, जेडीएस के 9 एमएलए ने छोड़ दी। सिर्फ तीन साल के भीतर में इस देश के लगभग 300 एमएलए ने पार्टियाँ बदल ली या उनको अपनी कीमत लगा ली, वह शिफ्ट हो गए। और 21 सांसद, यानी कल्पना के परे है कि जब इस बात का जिक्र होता है कि राजनीतिक दलों के पास कोई विचारधारा होती है, अगर आप उस सफर पे चले चलेंगे तो फिर आप दुखी हो जाएँगे, क्योंकि इस देश के भीतर में विचारधारा सिर्फ नोटों की गड्डियों की है और अपराधीकरण की है। राजनीति में अपराधीकरण हो और आपके पास खूब पैसा हो तो आपके ऊपर कोई असर कहीं से किसी रूप में नहीं पड़ेगा। congress कहती है हमारी विचारधारा थी सबको साथ लेकर आना। R.S.S अपने तौर पर पॉलिटिकल पार्टी तो नहीं है, लेकिन उसने मुस्लिम तुष्टिकरण का विरोध किया और हिंदू राष्ट्र की एक परिकल्पना उन्होंने जीवित की। तो bjp ने अपने तौर पर एक नया काम किया इस दौर में। bjp पर ध्यान दीजिए तो bjp हिंदू राष्ट्रवाद की बात करते करते उसने पूंजी के जरिए उसका भी राष्ट्रवाद कर दिया। ना सिर्फ उसका राष्ट्रवाद कर दिया बल्कि क्रिमिनल केसेस और राजद्रोह के मुकदमे भी जिन पर इस देश के भीतर में लगाए गए उनकी एक बड़ी फहरिस्त है। लेकिन वो सारी चीजों से मुक्ति bjp के साथ जुड़ने पर हो जाती है। bjp उन पर अगर राजद्रोह का किसी पर मुकदमा लगाती है तो जाहिर है वो bjp से सवाल कर रहा है या सत्ता को कटघरे में खड़ा कर रहा होगा अलग-अलग जगहों पर। लेकिन bjp पार्लियामेंट के भीतर, यानी modi सत्ता पार्लियामेंट के भीतर ये कहकर पल्ला झाड़ती है कि ये मामला स्टेट का है, सेंटर का नहीं है। ठीक उसी तरीके से जैसे 2014 से पहले भारत में किसानों का मामला स्टेट का मामला कहा जाता था, लेकिन जब से तीन कानून बन गए हैं तब से पता नहीं क्यों रिफॉर्म और अंतर्राष्ट्रीय मार्केट और किसानों को आगे बढ़ाने की सोच को लेते हुए केंद्र ने किसानों का मुद्दा भी अपने हाथ में ले लिया। यह भी एक नई परिस्थिति है। अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी में डीएमके कहती है क्षेत्रीय अस्मिता को जीते हैं, तमिल प्रेम को जीते हैं, एआईडीएमके कहती है हम तो करप्शन के खिलाफ ही जिंदा हुए हैं, आम आदमी पार्टी भी यही कहती है हम भी तो करप्शन के खिलाफ हुए हैं। समाजवादी पार्टी और आरजेडी जैसी पार्टी जो मुस्लिम यादव कॉम्बिनेशन है उस पर जीती है। दलित हो वो अपने तौर पर कहता है दलित, बीएसपी, एलजेपी और वीसीके, वीसीके तमिलनाडु की पार्टी है, विथुलाई चिरुथल कोची नाम की पार्टी है, और बहुजन समाज पार्टी और एलजेपी जो पासवान जी की पार्टी है, ये तीनों पार्टियाँ दलितों की हिमायती बनती है। टीआरएस क्षेत्रीय अस्मिता का जिक्र करती है। हर कोई अपनी अपनी जिक्र करता है, लेकिन ध्यान दीजिए जब इनके विधायकों का अध्ययन कीजिएगा और जब इनके विधायकों के पास रखी जाने वाली पूंजी या बैंक बैलेंस का जिक्र कीजिएगा और इन पर हलफनामे में दायर आपराधिक मामलों का दर्ज कीजिएगा तो पता चलेगा इनकी फेरिस्त बढ़ती चली गई।
2001 में जो था वो बढ़ के 2010 तक आते आते दुगना हो गया, 2010 में जो था 2020 आते आते तीन गुना हो गया। ये केसेस बढ़ते चले जाते हैं, पूंजी भी बढ़ती चली जाती है। तो लोकतंत्र का असल मापदंड जो है इस देश के भीतर में नोटों की गड्डियों का होना है, उसको कमाने का हुनर आना चाहिए और आपराधिक मामलों में आपकी संलग्नता जो है उसको आपको राजनीतिक आरोप ठहराते हुए उसे खारिज करने की परिस्थितियों में आना चाहिए। यह भारत के लोकतंत्र का एक अनूठा सच है। इसीलिए सवाल यह नहीं है कि महाराष्ट्र के भीतर में गृह मंत्री पर कितने गंभीर आरोप लगे हैं, क्योंकि इन पन्नों को पलटते हुए अगर आप गुजरात चले जाइएगा, जब गुजरात में जो कुछ हुआ और वहां पर डीजी बंजारा जो थे उन्होंने जो लेटर लिखा जेल में रहते हुए, इनका तो ट्रांसफर के बाद ही इन्होंने लेटर लिखा है, उन्होंने जेल में जाकर लेटर लिखा था। और जो आरोप उस वक्त के मुख्यमंत्री पर लगाए थे, गृहमंत्री पर लगाए थे, और वो जो भी चीजें थी उसमें जो नाम शरीक थे, आज की तारीख में वो दिल्ली में आ चुके हैं, केंद्र की सत्ता संभाले हुए हैं। सवाल है, दस्तावेज और चिट्ठियों के आसरे देश नहीं चलता है, आरोप लगाने के आसरे भी देश नहीं चलता है, लोकतंत्र के नाम पर चुनाव के राग गाने से भी देश नहीं चलता है। यह देश उस मैकेनिज्म से चलता है जिस मैकेनिज्म की पहली जरूरत शायद आपके पास कल तक पूंजी का होना था, अपराध को अपने साथ अपनी पोटली में बांध कर चलना था, और इस मैकेनिज्म को इतना कॉस्टली बना दिया गया कि आम आदमी चुनाव लड़ ही ना सके। और यह प्रक्रिया धीरे-धीरे आधुनिक टेक्नोलॉजी में कन्वर्ट होती चली गई। और अब जो मैकेनिज्म है उसमें अगर सत्ता को यह लगता है चुनाव कहीं भी हो कुछ भी हो जीतेंगे हम ही, तो सवाल है इस देश के भीतर में लोकतंत्र में आम आदमी कहां खड़ा है। इसीलिए यह पहली बार हो रहा है महाराष्ट्र की राजनीति में भूचाल आया हुआ है, लेकिन जनता प्रभावित ही नहीं है। जनता टकटकी लगाए देख रही है। अच्छा, पुलिस कमिश्नर भी ऐसे निकले, जहां वो पुलिस कमिश्नर जहां की मुंबई पुलिस देश में सबसे ज्यादा बजट को जीती है, सबसे ज्यादा सुविधाओं को जीती है, हाई टेक्नोलॉजी को रखती है और टेररिज्म को काउंटर करने की स्थिति में अपनी बखान करने से नहीं कतराती है, वह फंस गई है क्या? महाराष्ट्र की सरकार फंस गई है क्या? वहां के गृहमंत्री फंस गए हैं क्या? इस देश को राजनीति के जरिए अपनी उंगलियों पर नचाने वाली पॉलिटिकल पार्टी के नेता को सफाई देनी पड़ रही है क्या? सन ऑफ सॉइल, मुंबई का किंग कौन कहने वाली शिवसेना क्या अपने तौर पर फंस गई है क्या? उसकी गद्दी जा रही है क्या? और इन तमाम चीजों के विरोध में खड़ी हुई bjp जो कमोवेश इसी लकीर पर चलते हुए यहां तक पहुंच गई, उसने वादों की पोटली भी खोली, आपराधिक स्थितियों से मुंह भी मोड़ा और पूंजी दर पूंजी समेटनी भी शुरू की, वह विरोध कर रही है। तो जनता इस किस मोह में फंसेगी? और यह परिस्थिति भारत के लोकतंत्र की सबसे भयानक तस्वीर है जो मौजूदा वक्त में है। आरोप कुछ भी लगा लीजिए, दाग कितने भी गहरे हों, पूंजी कितनी भी बड़ी हो, इस लोकतंत्र के आगे सब कुछ गौण है, क्योंकि आने वाले वक्त में रकम बड़ी होगी, अपराध बड़े होंगे, तरीके दूसरे होंगे, फिर भी लोकतंत्र ही होगा, क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत है और उस भारत की आर्थिक राजनीति, आर्थिक राजधानी मुंबई है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।